तो <laughs> पढ़ाई का ही वीडियो लेना रे। आइए, क्या हुआ, चलो तो पढ़ते हैं, हम कुछ बोले ही नहीं। सुनिएगा, चलिए चलिए एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करता हूं, फिर अपने अपना चैप्टर में चले जाएंगे वापस। ये जो पेपर आपको दिख रहा है अभी, ये नवंबर 2019 का ग्रुप 1 अकाउंट्स पेपर है। नवंबर 19 ग्रुप 1 अकाउंट्स पेपर जो कितने तारीख को हुआ था? 2 तारीख को, 2 नवंबर। ठीक, पहले मैं बातचीत बंद कर दे, पहले मैं पेपर के बारे में कुछ बेसिक बातें आपको बताता हूं। इस पेपर से हम लोग 2-3 चीज सीखेंगे जो हम लोग अपने एग्जाम में यूज कर सकते हैं, और कुछ बातें ऐसी बताऊंगा जो तुम्हारे एग्जाम के लिए बहुत रेलिवेंट हो गया है। अब सबसे पहला बात, ये क्वेश्चन पेपर अगर ओवरऑल बच्चों से रिव्यू लो, question paper was not at all tough. ठीक, बच्चे जो पढ़ के गए सब पूरा क्वेश्चन पेपर वहीं का वहीं से आया। Paper was very easy across all chapters. कोई भी चैप्टर का क्वेश्चन ऐसा नहीं था कि घुमा के कुछ पूछा। It was very straight forward question paper. Done है। बट क्वेश्चन पेपर में बच्चा लोग का एक ये रिव्यू था कि पेपर थोड़ा सा लेंदी हो गया। डन है बात। देख, पेपर लेंदी तो नया बात नहीं है सीए इंस्टीट्यूट के लिए, ये हर टर्म का पेपर लेंदी होता है। एक बात तुमको बता दूं, पेपर इजी या टफ बोलना बहुत सिंपल है, बट पेपर का ये जजमेंट हम ना करें तो बेटर है। क्यों? जो एग्जाम जिस टर्म में देता है ना, उसको उस टर्म का पेपर वर्ल्ड का सबसे टफेस्ट पेपर लगता है। ये आप भी अग्री करेंगे जब आप एग्जाम देने बैठेंगे, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो अकाउंट्स हो, एफएम हो, कॉस्ट हो, जिस टर्म में आप पेपर देंगे आपको लगेगा भैया ऐसा कुछ तो लास्ट टर्म तक पूछा ही नहीं, मेरे ही टर्म में सब कुछ गंदा क्यों दे दिया। जबकि ऐसा नहीं है कि आपके टर्म में सब गंदा भर के देगा। अगर आप मेरे से पूछोगे भैया आपका एक्सपेक्टेशन के हिसाब से पेपर था क्या, 70 to 80 marks जो मेरे को लगता था आना चाहिए वो पेपर में पूरा भर के था। दो क्वेश्चन एक्सपेक्टेशन के थोड़ा सा अगेंस्ट आया। पहला क्वेश्चन आया कंपनी फाइनल अकाउंट्स में फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने दे दिया, कंपनी का बैलेंस शीट बनाने दे दिया, जो कि इंस्टीट्यूट नॉर्मली देता नहीं है। इस बार वो एक क्वेश्चन दिया 10 मार्क में। दूसरा क्वेश्चन जो अनएक्सपेक्टेड था वो था डिपार्टमेंट अकाउंट से departmental stock and markup account, जो हमने कुछ दिन पहले स्टॉक एंड मार्कअप अकाउंट पढ़ा। अभी ब्रांच में स्टॉक डेटर सिस्टम तुमको सिखाएंगे तो वो बहुत कंक्रीट हो जाएगा। दो क्वेश्चन ऐसे थे पूरे पेपर में 10 10 20 मार्क्स जो बच्चों को थोड़े से टफ लगे, थोड़ा डिफरेंट लगा फ्रॉम the normal. Otherwise मेरा जो एक्सपेक्टेशन था, मैंने एग्जाम के 4 दिन पहले एक वीडियो बनाया था कि कैसे पढ़ना है, लास्ट 4 दिन में कैसे रिवाइज करना चाहिए, एग्जाम का पेपर कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए। उसमें मैंने जो एक्सपेक्ट किया था, जो बोला उस वीडियो में, उससे 70 to 80 marks पूरा मैच करता करता आ गया। जैसे पार्टनरशिप में मैंने बोला था गार्नर मरे देख के जाना, पीस मिल देख के जाना, 20 मार्क्स गार्नर मरे और पीस मिल डाल दिया पूरा का पूरा।
तो जो एक एक्सपेक्टेशन होता है ना कि क्या आना चाहिए क्या नहीं आना चाहिए, वो बहुत कुछ इस टर्म में मैच किया। तो बच्चा लोग ऐसा नहीं बोल सकता कि पेपर वाज अनएक्सपेक्टेड। अब देख 100 मार्क का पेपर में अगर 20-30 मार्क्स टफ नहीं करेगा तो वो फिर CA Inter का या कॉम्पिटिटिव एग्जाम का पेपर कहाँ हुआ? वो तो क्लास 10 वाला पेपर हो गया जिसमें हर क्वेश्चन नंबर 1 चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 दे देगा तुमको करने के लिए। तो पेपर तो देखो टफ होना ही है और तुम एग्जाम में बैठोगे तो तुमको टफ लगना ही है। ये I don't deny the fact कि कोई बच्चा बोले पेपर, मेरे लिए सच में बोलूं ऐसा नहीं कि मैं पढ़ाता हूं इसीलिए ये पेपर इजी था। अगर कोई बच्चा अपना नॉर्मल स्टेट ऑफ माइंड में, एग्जाम स्टेट ऑफ माइंड में नहीं, नॉर्मल स्टेट ऑफ माइंड में ये पेपर लिखेगा, वो बच्चा 2.5 से 2.75 घंटे के अंदर ये पेपर कंप्लीट कर सकता है। सबसे अच्छा जो इस बार बात था, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के क्वेश्चन में प्रैक्टिकल्स या न्यूमेरिकल ज्यादा थे, थ्योरी कम था, जो तुम्हारे लिए एक चैलेंज खड़ा कर देता है। मई 2020 में केस स्टडीज पर फोकस करना पड़ेगा। देखो उसी टाइप का पेपर एक बन के आता है। हर टाइम पेपर का पैटर्न वो लोग सेम नहीं रखता, वो लोग जो दे दिया है उसको कुछ नया चेंज करके नेक्स्ट टर्म में हमेशा देने का ट्राई करता है। नेक्स्ट टर्म में तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया कि तुम केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन अच्छे से देख कर जाओ। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन देखना ज्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर your exam. दूसरा एक अनएक्सपेक्टेड बात यह हुआ, लास्ट टर्म ब्रांच अकाउंट पूछा था, फॉरेन ब्रांच का क्वेश्चन, इस टर्म में भी फॉरेन ब्रांच का ही क्वेश्चन पूछ लिया ब्रांच अकाउंटिंग से, बट इस टाइम क्वेश्चन को AS 11 वाला क्वेश्चन बना के दिया। मैंने बोला था ना आपको ब्रांच अकाउंटिंग AS 11 में रिलेटेड है फॉरेन ऑपरेशन, इस बार AS बना के क्वेश्चन दे दिया, वही सेम क्वेश्चन जो लास्ट टर्म में दिया था वैसा ही सेम क्वेश्चन वही इस टर्म में वापस दे दिया। बारिंग this 25-30 marks पूरा का पूरा पेपर वाज वेरी इजी। अब देखो बच्चे कहां कहां गलती करते हैं, मैं तुमको समझाता हूं, तुम अपने एग्जाम में मत करना ये चीज। मैं वापस तुमको बताऊंगा टाइम टू टाइम कि क्या गलती होता है और क्या नहीं करना चाहिए आपको। पहला गलती जो बच्चे करते हैं वो पहले 15 मिनट सही से नहीं यूज करने का गलती। जिनसे भी आप पूछोगे ना, सारे मैक्सिमम बच्चे पहला 15 मिनट्स में पेपर को थॉरोली रीड करते हैं, वो वेस्ट ऑफ टाइम है। क्योंकि जब भी तुम कोई भी क्वेश्चन करने जाओगे तुमको वापस वो थॉरो रीडिंग करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? करना पड़ेगा। तो हर सिंगल लाइन का क्वेश्चन पढ़ने का क्या जरूरत है आपको? आप अभी 15 मिनट क्वेश्चन पढ़े, फिर जब क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे तो हर क्वेश्चन में 5 मिनट वापस दे देंगे, तो आप तो duplicacy of work and wasting your time in your own hands. सबसे पहला गलती बच्चा ये करता है एग्जाम में, कभी भी पूरा क्वेश्चन पेपर पढ़ना नहीं चाहिए। तो सर हमको करना क्या है फिर, हमारे पास तो आंसर शीट नहीं है, क्वेश्चन पेपर हम लेके क्या करें, बैठे रहे? Answer is no. पहला 5 मिनट में क्वेश्चन पेपर को फटाफट घुमाना पड़ता है। कैसे? देखो पहला क्वेश्चन मैंने देखा, क्वेश्चन बोला इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का कैलकुलेशन करके दो, कैश फ्लो। मैं एकदम पेंसिल से पास में लिख दूंगा कैश फ्लो का क्वेश्चन है।
मेरे को समझ में आ गया कि पहला चैप्टर पहला क्वेश्चन जो आया वो कैश फ्लो से आया है। अब जैसे तुम कैश फ्लो लिखते हो तुमको ये तो पता ही रहता है एग्जाम के दिन मेरा क्या स्ट्रांग है और क्या वीक है। तो अगर तुमको लगता है cash flow is a strong position, is in strong position कर सकते हो, तो ये क्वेश्चन हमको अटेम्प्ट, वैसे भी question number 1 is compulsory, balance 5 में 4 करना पड़ता है, बट आपको पता चलाना कि ये मेरे लायक है या नहीं है। ऐसे करके 5 मिनट दे रहा हूं, टोटल आपको घुमाने कितने number of pages, total number of question 6, total number of pages 16। 5 minute में 16 पेज नहीं घुमाएंगे, मैं आपको घुमा के दिखाऊंगा, 2 मिनट भी नहीं लगेगा। कैश फ्लो हुआ। सेकंड क्वेश्चन में देखा, मैंने देखा ब्रांच के ऊपर क्वेश्चन है, यूएसए ब्रांच है, नीचे बोल रहा है कि ट्रायल बैलेंस को कन्वर्ट करके दो इंडियन रुपी में, तो मैं ऐसे लिख दूंगा फॉरेन ब्रांच, बात खत्म। तीसरा क्वेश्चन में गया, AS2 के ऊपर क्वेश्चन है जहां पे बोल रहा है कि in as per AS2 how each item of inventory shall be valued। तो मेरे को समझ में आ गया ये AS2 का वैल्यूएशन का क्वेश्चन है। Raw material shall be valued at cost, finish goods shall be valued at cost और NRV whichever is lower. But अगर हमको लग रहा है कि फिनिश गुड्स का वैल्यू कम हो गया है तो रॉ मटेरियल को NRV पे वैल्यू कर लेंगे, अगर उसका NRV lower है तो वो वाला पे क्वेश्चन दिया है। नेक्स्ट, आपको ये जो क्वेश्चन दिया है ये अभी तक हमने पढ़ा नहीं है। क्वेश्चन है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 22 पे, आपके ग्रुप 2 में चला गया, पहले ग्रुप 1 में हुआ करता था, तो मैंने यहां लिख लिया AS 22 का क्वेश्चन। आपको वर्ड देखते ही पता चल जाएगा यार क्वेश्चन कैसा है। इतना क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं आपको देख के समझ में नहीं आएगा क्वेश्चन किस चैप्टर से पूछा है। आपको पहले 5 मिनट में ना सिर्फ इस तरीके से पेपर घुमा के आइडेंटिफाई करना चाहिए क्या टॉपिक्स एग्जाम में आया है। फिर नेक्स्ट 10 मिनट्स में पहला 2 डिसीजन लेना है जो सबसे इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। पहला डिसीजन, कौन सा क्वेश्चन हमको छोड़ना है। ये चॉइस ना कभी कभी नेगेटिवली वर्क कर जाता है। चॉइस होना बहुत अच्छा बात है, बट ये अगर डिसाइड नहीं कर पाओ क्या छोड़ना है और क्या करना है तो चॉइस ही टाइम वेस्टर है। सबसे पहले आपको डिसाइड कर लेना चाहिए कि आपको क्या छोड़ना है। देखो जब 16 मार्क का पेपर पढ़ रहे हो, ये 16 पेजेस का पेपर पढ़ रहे हो, आपने चैप्टर लिखे, आपको जैसे ही दिखेगा डिपार्टमेंटल स्टॉक मार्कअप अकाउंट है। कल जो बच्चे एग्जाम देने बैठे 99% बच्चे, कितने बच्चे? 99% बच्चे एक ही क्वेश्चन छोड़े, departmental stock and markup account. तो आपको पहले ही पता चल गया कि ये क्वेश्चन मेरे को करना, उसको कट करके साइड कर दो, वो तुम्हारे लिए है ही नहीं। अब तुमको है कि जितना क्वेश्चन हमको सारा अटेम्प्ट करना है, मेरे लिए अब कोई चॉइस, क्योंकि तुमने चॉइस को तो पहले ही काट दिया। ये एक तुमको दूसरा डिसीजन लेना पड़ेगा और ये डिसीजन लेने में टाइम नहीं लगेगा क्योंकि you already know paper में क्या है और हम कहां पे वीक है। डन। अब तीसरा डिसीजन जो आपको लेना है उस 15 मिनट में, सेकंड जो नेक्स्ट डिसीजन, पहला क्वेश्चन कौन सा करना है। पहला क्वेश्चन करना ही, सही से करना is very important. जो बच्चे पहले पहला क्वेश्चन 15 मार्क का ये पार्टनरशिप करते हैं, पार्टनरशिप 15 मार्क का टफ नहीं था, बट तुमको पता है बड़े क्वेश्चन में हो सकता है कोई एक पॉइंट ऐसा हो जहां पे हम टाइम भी बड़ा बात नहीं है, अटक जाए। अब तुमको पता है पहले ही क्वेश्चन में अटक गए तो तुमको क्या लगेगा, मेरे से एक तो भी नहीं बनेगा।
ये नॉर्मल, बहुत नॉर्मल बात है यार, ह्यूमन साइकोलॉजी है। तो आपको पहले ये क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए। तो भैया कौन सा अटेम्प्ट करें? मेरे हिसाब से सबसे पहले आपको अटेम्प्ट करना चाहिए ऐसा प्रैक्टिकल क्वेश्चन, एएस नहीं, ऐसा प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो 5 या 10 मार्क वाला क्वेश्चन होता है। क्यों? 5 या 10 मार्क वाले क्वेश्चन में घुमाने का स्कोप बहुत कम है। तो आप क्वेश्चन लेके बैठना स्टार्ट किए, आप करते गए। अब इजी क्वेश्चन में भी अटक गए तो देखिए तो तेरा गलती है, फिर डीमोटिवेशन होना लाजमी है, क्योंकि इजी क्वेश्चन में अटक गए मतलब तेरा प्रिपरेशन सही। बट ऐसा तो नहीं है कि यार एक इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग का बेसिक क्वेश्चन आप नहीं कर पाएंगे। कल जैसे पहला क्वेश्चन क्या अटेम्प्ट करना चाहिए था मैं आपको बताता हूं। ये क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 3, जहां पर एक इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग का फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटी का इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाना था, कम इंटरेस्ट, एक्स इंटरेस्ट, ब्रोकरेज वगैरह करके। और एक था इंश्योरेंस क्लेम पर क्वेश्चन था जो क्लास में किया हुआ क्वेश्चन है, जहां पे हम लोग ट्रेंड इक्वेशन निकाले थे, याद है 15% वगैरह कुछ ट्रेंड आया था। वो दो क्वेश्चन सबसे पहला चाहे तो बच्चा कर सकता था, दोनों 10-10 मार्क के क्वेश्चन थे। तो ये ऐसा क्वेश्चन था जो कोई भी बच्चा फर्स्ट टाइम पे अगर करे तो बना सकता है। तो पहले ये अटेम्प्ट करना चाहिए था। अगर ये भी आपको नहीं करना है तो आप सीधा क्वेश्चन नंबर 6 अगर कल का देखते ना, the question was very easy. पहला क्वेश्चन था बोनस इशू इफेक्टिव कैपिटल निकालो, हम लोग सीखेंगे कंपनी अकाउंट्स में, 5 मिनट भी नहीं लगता क्वेश्चन करने में, 5 मिनट। दूसरा क्वेश्चन था बोनस इशू किया है, जर्नल एंट्री करो, 5 मिनट लगता है क्वेश्चन करने में, 5 मिनट। जब करूंगा तुम बोलोगे हम कर देंगे 5 मिनट में। फिर उसके बाद तीसरा एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 17 से क्वेश्चन था जहां पे बताना था रिपोर्टिंग सेगमेंट कौन सा है, हम लोग का ग्रुप 2 में है ये एएस। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि आप डिस्टिंक्ट करो between a partnership firm and a limited liability partnership, which is a very theoretical question, basic. एक में अनलिमिटेड लायबिलिटी, एक में लिमिटेड लायबिलिटी, एक में डेजिग्नेटेड पार्टनर होता है, एक में कोई डेजिग्नेटेड पार्टनर नहीं होता, मन से आपको बना के लिखना था। और लास्ट क्वेश्चन था डिबेंचर्स के ऊपर, जहां पे बताना था डिबेंचर्स कन्वर्ट होके कितना शेयर इश्यू होगा। मैंने तुमको पढ़ाया नहीं है बट मैं चैलेंज दे सकता हूं, कोई भी बच्चा इस क्वेश्चन को पढ़ेगा ना, पहला बार में पढ़ के कर देगा, उसको टाइम भी नहीं लगेगा। बचपन में तो सीखा हुआ है ना, debenture issued for consideration other than cash, shares issued for consideration other than cash. देखो पहले कितना रुपया देना है, डिवाइडेड बाय इशू प्राइस कर दो, तुम्हारा नंबर ऑफ शेयर निकल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन कल के पेपर में बच्चों लोग को या तो क्वेश्चन 6 करना चाहिए था या क्वेश्चन 3 करना चाहिए था। जिन बच्चों का पेपर छूटा है पता है उनकी गलती क्या हुई है, या तो वो लोग ने पहले पार्टनरशिप वाला क्वेश्चन पकड़ लिया या सिंगल एंट्री वाला क्वेश्चन पकड़ लिया। कैश फ्लो वाला भी क्वेश्चन इजी था, बट मैं एएस शुरू में लिखने की मतलब नहीं देता हूं, वो रीजन यही है, आप अगर इधर उधर का आंसर लिखने लग जाते हो ना कि एक तो एएस पूछा इन्वेस्टिंग, तुम सारा ज्ञान लिख के आ गए उसमें, तो जब सामने वाला पढ़ता है उसको ये लगता है इसको मेन ज्ञान नहीं पता, ये इधर उधर घुमा रहा है सिर्फ। एएस में जब क्वेश्चन केस स्टडी बेस आता है उसको अगर टू the point नहीं लिखोगे ना तो वो आंसर पढ़ के भी अच्छा नहीं लगेगा क्या सब लिखा है। इसीलिए मैं एएस शुरू में लिखने का कभी बात नहीं करता हूं। लिखना है एएस कब? जब टाइम मैनेज करना है पेपर में, बीच में लिखना चाहिए हमेशा एएस।
कल जिनका पेपर छूटा, छूटने का कोई रीजन नहीं था एक्सेप्ट क्वेश्चन नंबर 1 को सही से नहीं पकड़ना, चॉइस सही से डिसाइड नहीं कर पाना, otherwise paper was very easy. कुछ बातें तुमको पेपर के बारे में बता दूं जो तुमको पेपर को स्ट्रेटेजाइज करने में बहुत हेल्प करेगा। The paper will never be easy. The paper will, कोई भी सब्जेक्ट का पेपर कभी इजी हो ही नहीं सकता। शायद तुमने एक जन को पूछा वो बोल दिया इजी है, बट एवरेज में लोगे ना सब बोलेगा भाई पेपर तो टफ ही था, इतना कोई इजी नहीं था, एवरेज पेपर था। तो paper will always be tough. जिस टर्म में तुम एग्जाम दोगे तुमको पेपर टफ लगेगा, ऑलवेज रिमेंबर। दूसरा रूल, पेपर टफ होता है to the extent of 25 to 30% of the total marks. Paper कभी भी 100% टफ नहीं हो सकता। अगर तुम इतने ही बुड़बक हो कि तुम इजी वाला भी नहीं कर पा रहे हो, तब तुमको कोई कुछ नहीं बचा सकता। बट कोई भी बच्चा को अगर एक बेसिक क्वेश्चन दिया जाए ना, जिसने 6 महीने ट्यूशन की और एग्जाम से पहले कम से कम प्रिपेयर होके आया है, 50-60 मार्क का पेपर ऐसा रहता है जो फर्स्ट टाइमर बच्चा भी आराम से लिख के बना सकता है। अभी तुम्हारी प्रैक्टिस उतनी तोड़ नहीं है, तो भी हम लोग बैठेंगे ना इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाने में, तुमको बोलेंगे ना 10 मिनट सोच के बना, तुम कम से कम कुछ तो कर पाएगा। और एग्जाम से पहले प्रिपेयर किया हुआ बच्चा जो लास्ट 3 दिन सिर्फ अकाउंट्स पढ़ रहा है, वो उतने भी बेसिक क्वेश्चन नहीं बनाए, this is not expected. अभी मैं तुमको बोलूं cost NRV whichever is lower करके दो, नहीं कर पाओगे, तब तो मतलब तुम्हारा कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया। तो ऐसा नहीं है पेपर 100 मार्क का टफ होता है, पेपर 30-40 टफ होता है, 60-70 पेपर हमेशा इजी होता है। Always try to complete those 60-70 first and then think about the rest 25-30 marks. होता क्या है, पूरा पेपर डीपली पढ़ने से दिक्कत क्या होता है, एक भी क्वेश्चन अगर तुमको नहीं आएगा ना, पूरा 3 घंटा दिमाग में वही चलेगा, साला उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा याद नहीं आ रहा है। जबकि तुमको सोचो 5 मार्क मटेरियल है कि 95 मार्क्स मटेरियल है, 95। अगर पेपर में तुमको 60-70 आता है ना, पहले वो 60-70 हाथ में आ जाए तब नेक्स्ट 25-30 का सोचना। तुम इसको तो ला नहीं पा रहे हो और उस 25-30 के पीछे मरे जा रहे हो। दो चीज हमेशा एकदम एडवाइस, पेपर टफ होगा no doubt, but paper tough कभी 100% टफ नहीं होता। 25-30 मार्क्स टफ होगा, बैलेंस 60-70 मार्क्स इजी होगा। पहले हमेशा क्या चीज को टारगेट करना है, इजी को, ताकि मेरा एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो और चीजें अपने आप याद आनी शुरू हो जाए। और उसके बाद लास्ट आधी 1 घंटा जितना बचेगा उसमें जितना अच्छे से हो पाएगा हम करके आएंगे। 10-15 मार्क 5 मार्क छूट भी जाए ना, कोई बड़ा बात नहीं है। हमारे सर सिखाते थे, it is always better to attempt 90 marks with a very good precision than attempting 100 marks on an average basis. तुम लिखने के कारण सब अधूरा आधा अधूरा लिख के आ रहे हो 100 मार्क का, तो तुमको जितना मिलेगा उससे ज्यादा मिल पाएगा अगर सिर्फ 90 लिखते और एकदम अच्छे से लिख के आते। बस बच्चे का ये डर है पेपर छूट गया छूट गया। अरे भाई जो किया है वो सही किया है कि नहीं देख, जो छूट गया उसको जाने दे।
कल कुछ ऐसे मैंने बच्चों से मैंने बात की आफ्टर एग्जाम, कुछ ऐसे बच्चे थे जिन्होंने इसको पॉजिटिवली लिया, सर ऐसा नहीं है पेपर खराब गया, सर हम 90 अटेम्प्ट किए, 85 अटेम्प्ट किए, पर सर जो अटेम्प्ट किए है ना वो एकदम एक्यूरेट है। तो भाई बच्चा को खुद समझ में आ गया यार लोग रो रहा है एग्जाम देने के बाद तो लॉ एग्जाम भी खराब करेगा, और हम लॉ सही कर लेंगे तो कम से कम यहां अगर 5 मार्क कम लाए हैं वो 5 मार्क लॉ में हम कवर कर जाएंगे। तो तुम्हारा एक ऑप्शन जाएगा, दूसरा ऑप्शन वापस खुल गया है, उस अपॉर्चुनिटी के ऊपर आप ध्यान दो। अब पुराना पेपर के बारे में सोच के फायदा, मैं तो हमेशा यही बोलता हूं, तुमको भी बोलूंगा एग्जाम देने के बाद ये सब एग्जाम का पेपर फाड़ देना चाहिए, because घर जाओगे तो आंसर मैच करोगे। अविनाश भैया के बुक में ऐसा सम था, एक बार देख लेते हैं, कोई फायदा नहीं है उसका। तुम जो करके आ गए वो करके आ गए, तुमको पता है तुम क्वेश्चन कैसे मैच कर पाओगे, तुमको ये याद नहीं रहता, ये डाउट हो जाता है कभी कभी साला रोल नंबर लिखे हैं कि नहीं पेपर में। मेरे साथ हर दूसरा पेपर में डाउट होता था, अबे भाई पेपर तो लिख के आ गए, रोल नंबर लिखे या नहीं लिखे, जबकि हर दिन लिखते हैं, बिना रोल नंबर के वो सही नहीं करेगा तुम्हारा। तो सोच सोच, जब तेरे को ये याद नहीं है तुम रोल नंबर लिखा है कि नहीं है, तेरे को वो क्वेश्चन तुम क्या लिख के आए कैसे याद हो सकता है। वही बेकार चीज है जो बच्चे करते हैं। बार बार बोल रहा हूं, इन सब चीजों से ऊपर उठना पड़ेगा अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छा करना है तो। तो पहला एग्जाम खराब जाने से भी सेकंड एग्जाम या opportunities knocking at the door. तुम्हारा मान ले पहला अकाउंट्स में 15 मार्क कम आया जितना तुम एक्सपेक्ट किया था, तो 3 पेपर में 5 5 5 ज्यादा ला सकता है कि नहीं ला सकता? बट वो 3 पेपर पढ़ना पड़ेगा। अगर अकाउंट्स के लिए रोएंगे वो 3 पेपर भी खराब हो जाएगा। ज्यादातर यही देखा गया है, मान लो अकाउंट्स पेपर बहुत टफ दे दे, लोग अकाउंट्स में जाने के बाद पेपर देने जाते ही नहीं, और जब रिजल्ट आता है देखता अकाउंट्स में 60 आ गया, फिर गाली देता है खुद को, काहे नहीं। एग्जाम हमेशा पूरा देना है, कोई फर्क ही नहीं पड़ता अच्छा गया कि खराब गया, हमको अपना एग्जाम पूरा देके आना है। डन है क्या बात? कुछ चीजें इनके बारे में ध्यान रखें, ये सब बातें ही आपको 5, 7, 10 मार्क एक्स्ट्रा ला के देगा एग्जाम में। हम इतना क्यों बोलते हैं कि एएस में आगे वो पैरा लिखिए, हेडिंग लिखिए थोड़ा सा कि क्या है, क्या ज्ञान है, प्रैक्टिकल में भी लिखिए। तेरे को पता है वो एक एक मार्क्स का जब डिफरेंस आना शुरू होता है ना, वो ओवर 5-10 क्वेश्चन 10 मार्क का डिफरेंस हो जाता है, which is a major major difference, जिससे रैंक उथल पुथल हो जाता है। मेजोरिटी बच्चे वो 10 मार्क लाने के लिए तरसते हैं, और जब तुम्हारा आ रहा है तुम उसके ऊपर भाग नहीं रहे हो। आप काम कीजिए उन एक एक मार्क्स के लिए, तब जाके वो 60 से 80 होगा। 60 मार्क्स सब ला सकता है अकाउंट्स में, 80, 90, 100 लाने वाले बहुत कम है। आपको उस लीग में जाना होगा अगर आपको आगे अच्छा करना है, दूसरे सब्जेक्ट को आपको मैनेज करना है तो।
बट ओवरऑल स्टूडेंट्स का review was paper was easy. थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाए because it was first paper, इसीलिए कुछ कुछ छूट गया, 5 मार्क, 10 मार्क, 15 मार्क, एवरेज में 10 मार्क सबका छूटा है। जो अच्छे बच्चे थे उनका 5 या कुछ नहीं, जो थोड़े से नॉर्मल मतलब थोड़ा सा कम प्रिपेयर करके गया था उनका 15 मार्क तक छूटा है एग्जाम में। तो उस तरह का एग्जाम हुआ है। सबसे पहले एग्जाम से डरना बंद करना पड़ेगा। अगर एग्जाम से डरेंगे वो आपको और डर आएगा। एग्जाम से डरना बंद कर दीजिए, एग्जाम को फेस करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि इसको छोड़ के तो आप सीए बन नहीं सकते ना। अगर ऐसा होता there was a second way, हम बोलते छोड़ एग्जाम से डरना बंद मत कर, दूसरा रास्ता ले ले। एग्जाम तो देना ही पड़ेगा, उसके बिना तो हम मर नहीं सकते। तो आपको एग्जाम का डर खत्म करना होगा। वो कैसे होगा? रेगुलर प्रैक्टिस से, रेगुलर एग्जाम देने से। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, एग्जाम नहीं देंगे, आपका डर कभी भी खत्म नहीं होगा। अभी भी जो बच्चे लाइन में नहीं आए हैं, जो रेगुलर क्वेश्चन नहीं बना रहे हैं, ये एक्सक्यूज मत दीजिए आपके पास एक क्वेश्चन बनाने का टाइम नहीं है जी। आप बहुत जगह टाइम वेस्ट करते हैं, निकालना शुरू कीजिए, 15 मिनट सबको मिलता है। एक क्वेश्चन बनाना is not a big deal. मैं आपके ऊपर ये प्रेशर नहीं दे रहा हूं कि पढ़ो 15 दिन बाद एग्जाम, फिर 15 दिन बाद एग्जाम। वो प्रेशर जितना खराब होता है ना, मैं तुमको वापस बोल दूं, 15 दिन रोज अकाउंट्स पढ़ोगे तो टैक्स कॉस्ट एफएम भूल गए, और वो 15 दिन जो वहां गया ना वो कभी रिकवर नहीं हो पाता है। पढ़ाई रोज कीजिए रेगुलर जैसा करते हैं, बस वही 15-20 मिनट पुराना पुराना देखते जाइए, देखिए अपने आप सब लाइन में आ जाएगा। जो रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं, अभी तक मेरे को जो पोजीशन लगता है, मैं बोल दूं सच है कि नहीं पता नहीं, उनका अब सिंगल एंट्री इंश्योरेंस क्लेम और इन्वेस्टमेंट लाइन पे आ गया होगा कि भैया अब मेरा क्वेश्चन बनना चालू हो गया। पहले 80% राइट होता था तो अब 95 और 100 के बीच में आ गए। बहुत ही सिली मिस्टेक अगर कुछ करते हैं तो करते हैं, अदरवाइज क्वेश्चन क्लीन चिट बनता है पहली बार में। 3 चैप्टर लाइन पे आ गया ना, अब देखना तुमको ये 3 चैप्टर हमेशा याद रहेगा, खाली बीच में जो नए नए क्वेश्चन आते जाए बनाते जाना, हमेशा याद रहेगा तुमको, बुक कॉपी खोलने का जरूरत नहीं पड़ेगा। जहां मिलता है वहां बच्चे यूज नहीं करते, जहां नहीं मिलता वहां जाके रोते हैं कि सर हमको यहाँ पे टेस्ट ही नहीं होता है। अब साला जहां होता है वहां तो देने नहीं जाता है, और जहां नहीं होता वहां तुमको रोना है जानबूझ के, तुमको तो टीचर को उंगली करना ना, तुम्हारा तो काम ही यही है। तो जहां होता है वहां कर नहीं रहे हो, जब हम उंगली कर रहे हैं कर नहीं रहे हो, फिर तुम हमको आके बोलोगे हम भी नहीं करेंगे, बात खत्म। आप रेसिप्रोकेट कीजिए, सर आप पढ़ा रहे हैं हम पढ़ रहे हैं तो हम एक्स्ट्रा मेहनत करेंगे, हमको अगर लगेगा बच्चे को इंटरेस्ट नहीं हम काहे माथा लगाएंगे, फीस तो मेरे पास ऑलरेडी, हम तो हर जगह से देखो सिक्योर्ड है, अब तुमको सिक्योर्ड होना है इस चीज से। तो रोज जो चीज मिल रहा है उसका फायदा उठाइए। ये वाला पेपर ऐसा था, आपका पेपर अभी से बोल रहा हूं, जो मेरे को पर्सनली लगता है कॉन्सेप्चुअल ज्यादा होगा क्योंकि ये पेपर बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल नहीं था, एकदम स्ट्रेट पेपर था। कॉन्सेप्ट वाइज इस पेपर में कुछ इंस्टीट्यूट ने ट्राई नहीं किया तुम्हारा कॉन्सेप्ट्स को देखने का, तो कॉन्सेप्ट वाइज पेपर बहुत वीक था। तुम्हारा पेपर कॉन्सेप्ट वाइज बहुत स्ट्रांग होगा, नंबर 1। नंबर 2, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तुम्हारे केस बेस्ड आएंगे, तुमको केस स्टडीज वगैरह अच्छे से करना होगा to attempt the paper. Number 3, क्योंकि पार्टनरशिप 20 मार्क का हट गया है ग्रुप 1 से और एएस कम हो गया है, तो अब वहां पे जो गैप फिल इन होगा ना, गैप जो बच गया वो गैप फिल इन करेंगे। अब चैप्टर्स लाइक 15 मार्क का कैश फ्लो आएगा, 15 मार्क 20 मार्क का सिंगल एंट्री आएगा, क्योंकि इंश्योरेंस क्लेम इन्वेस्टमेंट ये सब 10-10 मार्क के चैप्टर है। 15-20 मार्क में खिलाड़ी है single entry, cash flow statement, financial statement, ये सब खिलाड़ी है। तो वो 20 मार्क जहां हटेगा वहां से, तो तुमको वो सब चैप्टर में अब मेहनत करना पड़ेगा। तो उन चैप्टर्स को थोड़ा पहले से स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा। डन। चलिए इतना के लिए इतना ही बहुत है, आगे बढ़ते हैं।